हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। दोस्तों, आज आपका एक नया चैप्टर शुरू होगा क्लास सिक्स एनसीईआरटी मैथ में, और उस नए चैप्टर का नाम है आज पूर्णांक। ये सिक्स की एनसीईआरटी मैथ है जिसमें चैप्टर नंबर छः होगा ये पूर्णांक। देखो पूर्णांक क्या होता है इसके बारे में हम आपको विस्तृत बताएंगे, आप स्क्रीन पर भी देखना और सुनना भी। पूर्णांक को इंग्लिश में Integer कहते हैं। क्या कहते हैं? Integer कहते हैं। देखो Integer मतलब होता क्या है? Integer मतलब होता है पूर्णांक। अब देखो पूर्णांक कैसे पहचानते हैं। सबसे पहले इसके लिए आपको नेचुरल नंबर जानना होगा। नेचुरल नंबर के बारे में पहले से मैं बता चुका हूँ, जिसे हिंदी में प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं। नेचुरल नंबर वो होती है जो गिनी जा सकती है, जिसको काउंट किया जा सकता है, फिल किया जा सकता है। वन से लेकर के इनफाइनाइट अनंत तक की संख्याएं ये नेचुरल नंबर कहलाती हैं, प्राकृतिक संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, तो इसमें थोड़ा सा हम आपको और भी डिस्क्राइब कर देते हैं। इसमें एक और भी आता है, नेचुरल नंबर के बाद आता है होल नंबर। होल नंबर मतलब संपूर्ण एक प्रकार से, ठीक है, लेकिन इसे पूर्ण संख्या कहा जाता है। पूर्ण संख्या क्या होती है साथियों? जब नेचुरल नंबर के फैमिली में जीरो को सम्मिलित कर दिया जाए, ये नेचुरल नंबर की फैमिली है, ये इनफाइनाइट है, लास्ट का अनंत है, इसमें जीरो को भी शामिल कर लिया जाए आगे, तो ये क्या बन गया? अब ये बन गई पूर्ण संख्याएं। जीरो से लेकर के अनंत तक क्या बन गई? पूर्ण संख्याएं। लेकिन अभी ये यहीं पे नहीं रुकता है। अगर हम बात करें पूर्णांक की, तो आपने देखा होगा संख्या रेखा। संख्या रेखा आप सभी ने देखा ज़िंदगी में, जिस पे बीच में जीरो होता है और इसके दाहिनी साइड में सभी प्लस नंबर होते हैं, जैसे वन टू थ्री ये फोर फाइव ई और आगे बढ़ते चले जाते हैं, है ना। लेकिन अगर इसी के हम चलें दूसरे साइड, दूसरे साइड मतलब आप समझना बाएं साइड में, तो बाएं साइड में क्या होगा, ये ये भाई माइनस का वन होगा, ये माइनस का टू, माइनस का थ्री इत्यादि, ऐसे क्या होंगे, ये सब माइनस में जाएंगे। तो हमें क्या करना है, हमें समझना है पूर्णांक। तो ये जो भी संख्याएं संख्या रेखा पर होती हैं वो सभी पूर्णांक कहलाती हैं। तो इसकी परिभाषा एक शब्द में ऐसे बोल सकते हो कि माइनस अनंत से लेकर के प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं पूर्णांक कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? पूर्णांक कहलाती हैं। यही आप समझ लो, ठीक है। हाँ, माइनस एक से लेकर के ये अनंत तक की सभी संख्याएं क्या होती हैं, ये ऋणात्मक संख्याएं कहलाती हैं या फिर ऋणात्मक पूर्णांक कहलाती हैं। और ये प्लस अनंत से लेकर के प्लस वन से लेकर के प्लस अनंत तक की सभी संख्याएं क्या कहलाती हैं, ये धन पूर्णांक कहलाती हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप इसे ऐसे बोल सकते हो कि ऋण पूर्णांक वो संख्याएं होती हैं, सॉरी पूर्णांक वो संख्याएं होती हैं जो माइनस का इनफाइनाइट से लेकर के और प्लस का इनफाइनाइट के बीच में होती हैं। आप इनका थोड़ा सा स्ट्रक्चर के रूप में समझ लो भैया। प्राकृतिक संख्याएं ये हैं, ये क्या है, प्राकृतिक संख्याएं हैं। इनमें थोड़ी सी कसर होती है, इधर देखो थोड़ा सा जगह है ना कटा हुआ हल्का सा, तो जब इनमें इतना और मिल जाता है तो ये पूर्ण हो जाती हैं। अब ये पूर्ण संख्या हो गई, लेकिन अभी यहीं पर नहीं रुकता है ये मामला, ये मामला यहीं पे नहीं रुकता है। इसमें होता क्या है, इसमें आ, अगर बात करें पूर्णांक की, तो देखो पूर्ण संख्याएं तो इतना थी, ये जो देख रहे हो ये पूर्ण संख्याएं हैं, लेकिन पूर्णांक तब होता है जब इसमें ऐसे और थोड़ा सा निकल जाता है आगे, बात समझ रहे हो ना, ऐसे इसमें कोर टाइप का निकल जाता है तब वो पूर्णांक बन जाती हैं। जैसे यहाँ पर अगर सामने देखो तो ये दूसरा वाला फिगर दिखाया गया है। इसे फ़िलहाल आपको थोड़ा डिस्क्राइब करके समझना होगा। अब देखिए हम आपको दिखाएंगे क्या होता है ये संख्या रेखा पर नंबर को प्रदर्शित करना। देखिए जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि भैया चलो माइनस का तीन है, इसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करो, तो आपको करना क्या है, आपको ऐसे एक संख्या रेखा बनानी है जिसमें बीच में आप जीरो लिखोगे, इधर साइड धनात्मक पूर्णांक, इधर साइड ऋणात्मक पूर्णांक लगाओगे। उसके बाद मैंने कहा था कि माइनस तीन को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करिए, तो आप दिखा दोगे ये क्या है, ये माइनस का तीन है, ये क्या है, माइनस का तीन है, ऐसा दिखा दोगे, बस हो गया, मतलब ये माइनस तीन यहाँ पर आ गया। अगर कोई बोले कि भैया सात को संख्या रेखा पर दिखाओ, तो ये हो गया सात, ये क्या है, धन सात दिखा दिया। अगर आपसे बोला जाए बारह को दिखाओ, तो इसे आगे बढ़ाओगे, यहाँ कहीं बारह होगा तो ऐसे दिखा दोगे ये क्या है, बारह है। इस तरह से संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित किया जाता है। जैसे देखो इसमें संख्या रेखा पर कह रहा छः अंकित करने के लिए हम शून्य के बाईं बिंदु से जो है वो चलते हैं। ये माइनस का छः अगर दिखाना तो इधर को चलोगे, प्लस का छः दिखाना होता तो इधर को चलते, तो ये होता है। देखिए इसमें हम आपको अभ्यास भी करवा देते हैं काफ़ी, तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, प्रयास कीजिए। चलिए हम लोग भी प्रयास करते हैं। इसमें क्या करना है ना यार, कौन बड़ा है, ये जीरो और माइनस आठ में कौन बड़ा है। एक बात तो अपने दिमाग में सकुशल समझ लो और सुन लो कि जो गरीब होता है, जो गरीब होता है वो सूखी रूखी खा के सड़क के किनारे भी पेपर बिठा बिछा के सो जाता है, है ना। नींद किसको किसको नहीं आती भैया? नींद उन लोगों को नहीं आती जिनके पास ज़्यादा धन वैभव होता है या फिर जो लोग कर्ज में होते हैं, दो ही कारण है। तो आप ये समझ सकते हो कि जो लोग कर्ज में होते हैं वो छोटे होते हैं, मतलब जो माइनस में है वो क्या है, छोटे हैं। जैसे एक एग्जांपल सामान्य तरह से समझ लो, जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि अगर मान लो मोहन है, मोहन मोहन के पास भैया माइनस का पाँच सौ रुपया कर्जा है, मोहन पाँच सौ रुपये कर्जा लिया है, और वहीं उसका पड़ोसी है सोहन। अब भैया सोहना के पास कुछ नहीं है, ना एक रुपया है ना कोई कर्जा है। अब बताओ टेंशन में कौन रहेगा, मतलब ज़्यादा टेंशन में कौन रहेगा? देखो ज़्यादा टेंशन में तो मोहन रहेगा ना, चूँकि इसके पास तो कुछ है भी नहीं और प्लस कर्जा भी है। तो छोटा कौन हुआ? ये छोटा है मोहन, ये बड़ा है, इसके पास कुछ नहीं है लेकिन संतोष है, तो मतलब समझ गए ना।
तो सभी माइनस संख्याएँ जीरो से हमेशा छोटी होती हैं। जैसे माइनस का 120 लिख दिया तो ये क्या है, ये क्या है, ये जीरो से छोटी है, जीरो इससे भी बड़ी है, बात समझ रहे हो ना। तो उसी तरह से इसमें अगर देखा जाए कौन बड़ा है तो इसमें जीरो बड़ा है। अगर इसमें देखा जाए माइनस वन और माइनस पंद्रह में कौन बड़ा है, तो जो संख्या माइनस में है वो जितनी बड़ी होगी, माइनस वाली संख्या जितनी बड़ी होगी उसका मान उतना ही छोटा होगा। मतलब ये क्या है, बड़ा हो जाएगा ऐसे, नहीं गलत है ये, ये गलत है भैया, इसमें इधर को लगेगा माइनस वन बड़ा है वो छोटा है। अब ग्यारह और पंद्रह दोनों पॉजिटिव हैं, अगर दोनों प्लस हैं तो इधर ये बड़ा होगा पंद्रह, लेकिन अगर दोनों में माइनस होता तो फिर ग्यारह बड़ा माना जाता। उस तरह से माइनस का बीस और दो, देखो माइनस का बीस छोटा है लेकिन दो बड़ा है। बात समझने की कोशिश करना, अगर कहीं ट्वेंटी है और दो है तो आपका ये दो बड़ा है, सॉरी बीस बड़ा है दो छोटा है। लेकिन अगर माइनस का बीस है और ये दो है तो फिर दो बड़ा माना जाएगा, बीस बड़ा नहीं माना जाएगा। ये माइनस वाले का कमाल है। देखिए हम इस क्लास में सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट सिखाते हैं, तो आप पूरा कॉन्सेप्ट सीख लो चाहे जैसे भी। ये कह रहा कि संख्या रेखा को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कह रहा माइनस दो और माइनस आठ के बीच कौन सी पूर्णांक संख्याएँ स्थित हैं। देखो पहले ये चीज़ समझ लो अच्छे से। आपको मैंने संख्या रेखा दिखाया था ना, अब मैं अगर बोलूँ कि माइनस आठ और माइनस दो के बीच कौन सी संख्याएँ स्थित हैं, तो भैया सबसे पहले आपको संख्या रेखा बनाना पड़ेगा, फिर आपको खुद ही नज़र आएगा। जैसे देखो संख्या रेखा मैंने बना ली है, ये जीरो है, ये वन है, टू है, थ्री है, फोर है, लेकिन ऐसे लिखा नहीं जाता जैसे लिख दिए हो, ये सब गलत है। एक बराबर दूरी पे लिखते हैं, जैसे जीरो हो गया, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये भैया तीन हो गया, ये चार हो गया, रेड वाला समझना, ठीक है। ये संख्या रेखा होगा। इधर साइड क्या है, माइनस का वन है, माइनस का टू है, माइनस का तीन है, माइनस का चार है। तो वो क्वेश्चन तो छोड़ दो ऊपर वाला। अगर मैं यहाँ पर बोलूँ आपको एक क्वेश्चन कि चलो भैया बताओ माइनस वन और माइनस फोर के बीच कौन कौन सी पूर्णांक हैं, तो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा, बहुत ही प्यार से आप देख रहे हो, माइनस वन और माइनस फोर के बीच में ये माइनस का तीन और माइनस का दो है। क्या है, माइनस का तीन और माइनस का दो है ना, ये दोनों स्थित हैं इसके बीच में। तो आप इस तरह से इसको समझ सकते हो। देखते हैं कौन मुसीबत आ गई भैया, चलो ठीक है, ओके। तो इस तरह से आप समझ सकते हो। अ, देखो कोई भी संख्या, जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि चलो बताओ दो और आठ के बीच कौन-कौन से पूर्णांक स्थित हैं, तो आप सभी जानते हो दो और आठ के बीच में क्या-क्या होगा, तीन होगा, चार होगा, पाँच होगा, छः होगा, सात होगा, इतने संख्याएं तो हैं दो और आठ के बीच में, इतनी ही है ना। तो इसी तरह से माइनस वाले में भी होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि माइनस का तीन और माइनस का दस के बीच में क्या है, तो भैया इसके बीच में माइनस का चार होगा, माइनस का पाँच, माइनस का छः, माइनस का सात, माइनस का आठ, माइनस का नौ, ये सभी संख्याएं इसके बीच में स्थित हैं। समझ गए ना। लेकिन मुसीबत एक जगह होती है यार, मुसीबत कहाँ होती है, अगर आपसे बोला जाए कि माइनस दो और प्लस तीन के बीच कौन-कौन से पूर्णांक हैं, तब यहाँ पर थोड़ा सा बात बढ़ जाती है। और वो बात कैसे बढ़ जाती है वो देखो, माइनस दो और प्लस तीन के बीच बोला ना, तो भैया देखो पहले तो इसको जीरो बनाओगे जो माइनस है, तो इसके बीच माइनस एक होगा पहले, फिर क्या होगा, जीरो होगा, फिर वन होगा, फिर टू होगा, तब जाके तीन होगा। कहने का मतलब इसके बीच में ये चार पूर्णांक स्थित हैं, आप इन बात को समझना, ठीक है। हाँ, अगर आपसे यही बोला जाए एक छोटा सा कि चलो बताओ माइनस वन और प्लस वन के बीच क्या क्या है, तो आप कहोगे माइनस वन और प्लस वन के बीच क्या है भैया, इसके बीच में कुछ नहीं है, इसके बीच में शून्य है, है ना। क्या इसके बीच में जीरो है, जीरो, समझ गए ना। मतलब कि इसके दाहिनी साइड क्या है, प्लस वन है, बाईं साइड क्या है, माइनस का वन है। तो ये होता है इसका कॉन्सेप्ट। अगर इस तरह से आपको और भी कोई नंबर बोला जाए तो आप आसानी से कर लेना। जैसे माइनस का पाँच और प्लस का तीन के बीच बोला जाए तो माइनस का पाँच और प्लस के तीन के बीच क्या होगा, माइनस का चार होगा, माइनस का तीन होगा, माइनस का दो होगा, माइनस का एक होगा, उसके बाद फिर दो होगा, फिर तीन होगा। ऐसे सही है? नहीं, इसके बीच में एक भी होगा, प्लस का वन भी तो होगा ना भाई, जीरो भी तो होगा इसके बीच में। क्या होगा, माइनस का वन के बाद में क्या होगा, देखो इधर समझो, ये मैं काट दिया, माइनस का वन तक देखो, माइनस के वन के बाद जीरो होगा, फिर प्लस का वन होगा, फिर प्लस का टू होगा, और तब जाके कहीं ये तीन होगा। ये इतनी संख्याएं आएंगी इसके बीच में। ये कॉन्सेप्ट आप समझने की कोशिश करो एकदम स्टार्टिंग से। देखो अब इसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लो, कॉन्सेप्ट वाली बात क्या है वो आपके सामने है क्वेश्चन, इसे बहुत ही ध्यान से समझना और देखना। देखो क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कह रहा है इनके विपरीत लिखिए, अपोजिट। आप सभी अपोजिट बड़े आराम से बता लोगे, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। चलिए अब हम आपको दिखा देते हैं संख्या रेखा पर नंबर को जोड़ना, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है, आप इसे समझ लीजिए, अगर कहीं भी आपसे ऐसा पूछा जाए तो आप कर लेना। जैसे मैं आपको बोलूँ कि चलो भैया बताओ तीन में पाँच जोड़ोगे कितना होगा, तो आप सभी बता लोगे आठ होगा। लेकिन अगर कहा जाए कि इसे संख्या रेखा पर जोड़िए तो आप संख्या रेखा पर कैसे जोड़ोगे ये बताओ। संख्या रेखा पर किस तरह से जोड़ोगे, क्या आपको कुछ समझ में आता है? देखो तब इसको समझने की कोशिश करो। संख्या रेखा पर जोड़ने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम संख्या रेखा खींच लेंगे, ये खींच लिया। इसके बाद क्या करेंगे, इस पे नंबरों को लिख देंगे, है ना, नंबरों को लिख देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इधर साइड में माइनस में लिख देंगे। ये सभी गिनती को हमने इस पर क्या किया, डिनोट कर दिया। उसके बाद देखो जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे लगा हुआ है, ये तीन और पाँच को इसमें जोड़ा गया है, ये आप ऊपर देखो बना है ना। तो देखो क्या करना है, हमें तीन में पाँच को जोड़ना था। आप जानते हो कि तीन जो है ये भी प्लस में है, पाँच जो है ये भी प्लस में है, तो यानी कि हम प्लस वाले तरफ ही लेंगे, माइनस वाले से हमें कोई मतलब नहीं है। तो हमें तीन जोड़ना था किसमें, पाँच में, तो हम पहले तीन गिनती लेंगे, कहाँ से, जीरो से शुरू करेंगे, तीन खाने लेंगे, जीरो से एक, एक खाना हो गया, और एक से दो ये दो खाना हो गया, और दो से तीन ये क्या हो गया, तीन खाना हो गया। तो हम क्या करेंगे, उन तीन खानों को ऐसे यहाँ से ऐसे उस पर ले जाके गिरा देंगे। मतलब ये क्या हो गया, अब तीन वाला हमने ले लिया, घेर लिया।
उसके बाद कह रहा था इसमें पाँच जोड़ना है। अब हम यहाँ तीन से पाँच खाने गिनेंगे। देखो चार तक गिना तो एक खाना हो गया, पाँच तक दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच खाना। यहाँ से ले जाके जहाँ ये बन रहा है वहाँ गिरा देंगे। ये क्या हो गया, पाँच खाने हो गए। इस तरह से आप क्या करोगे, नीचे स्पष्टीकरण लिख देना। संख्या रेखा पर पहले हम शून्य से प्रारंभ करके शून्य के दाईं ओर तीन कदम चले, उसके बाद चलते हैं नहीं चले लिखना, ठीक है। <clears throat> उसके बाद हम तीन पर पहुंच गए, फिर तीन के दाईं ओर पाँच कदम चले और फिर आठ पर पहुंच गए। इस प्रकार हमें तीन दान पाँच बराबर आठ प्राप्त हुआ, ठीक है। बात समझ गए ना। तो ये होता है इसका कंसेप्ट। इसमें एक माइनस वाला समझ लो। माइनस वाले में आपको काफ़ी कन्फ्यूजन होता है। अगर आपसे ऐसे क्वेश्चन कर लिया जाए कि चलो भैया माइनस पाँच में धन का तीन जोड़ो, क्या है, माइनस पाँच में धन तीन जोड़ो, वो भी संख्या रेखा पर, तो क्या करोगे? सबसे पहले आप संख्या रेखा ड्रा करोगे। जैसे देखो नीचे ड्रा की गई है, है ना, संख्या रेखा ड्रा की गई है, ये ड्रा कर लिया। उसके बाद क्या करोगे, देखो माइनस का पाँच में तीन जोड़ना था तो आप पहले माइनस पाँच तक चलोगे। माइनस की गिनती बाईं तरफ होती है, जीरो से बाईं तरफ कितना चलोगे, पाँच चलोगे। तो हम चल दिए भैया पाँच, एक हो गया, दो तीन चार पाँच, पाँच चले तो यहाँ पहुँच गए। उसके बाद क्या कर रहा था, धन तीन जोड़ना है, तो अब हम तीन पॉइंट वहाँ से कहाँ को चलेंगे, किधर साइड को, प्लस वाले की तरफ को चलेंगे। कहाँ से, जहाँ पर हम आए हुए हैं वहीं से तीन पॉइंट चलेंगे। तो लो एक चल दिया, दो चल दिया और ये तीन चल दिया। तो तीन इधर चल दिए, चूँकि क्या करना था इसमें जोड़ना था। तो ये हो गया पूरी कहानी ख़त्म। अब बचता क्या है, देखो जीरो से लेकर के वन तक ये एक बच रहा है और माइनस वन से माइनस टू तक, मतलब क्या बच रहा है, दो खाने बच रहे हैं ना, दो खाने बच रहे हैं, मतलब कहने का माइनस का दो बच रहा है, है ना। कितना बच रहा है, माइनस का दो। तब इसे आप क्या लिख सकते हो, माइनस का दो इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। आप लोग अपने घर में कॉपी बना करके इनका योगफल ज्ञात करना जो स्क्रीन पे दिख रहे हैं, ठीक है। संख्या रेखा प्रयोग करके इनका योगफल आप लोग बताना, ठीक है। बात समझ रहे हो ना, इनको कर लेना। इसके अलावा इसमें जो और भी क्वेश्चन नीचे पूछे जा रहे हैं कि संख्या रेखा के बिना प्रयोग किए मान ज्ञात कीजिए, तो भैया इनको ऐसे आसानी से कर लेना है। प्लस सेवन को क्या करना है, माइनस इलेवन में जोड़ना है। इनको अगर इस तरह से हल करना है, कह रहा बिना संख्या रेखा का प्रयोग किए करिए, तो बिना संख्या रेखा का प्रयोग किए करना है तो इसे आप आसानी से कर सकते हो। वो क्या है, वो ऐसे समझ लो कि जैसे प्लस का सात है तो बीच में प्लस लगा है और ये माइनस, तो प्लस माइनस माइनस हो जाता है, हो जाएगा माइनस, और ये प्लस सात से माइनस इलेवन सब्ट्रैक्ट कर लोगे, माइनस का फोर आएगा, ये इसका आंसर हो गया। चूँकि सात जो है छोटा है, ग्यारह बड़ा है, तो आप क्या करोगे, ग्यारह से सात घटा के माइनस लगा दोगे, समझ गए ना, उल्टा घट रहा है, तो ये हो जाता माइनस।
देखिए इसमें एक और समझ लीजिए, अगर आपको कहीं ज़्यादा घटाना हो कम में से तो क्या करोगे? जैसे माइनस आठ में से कहा जाए माइनस का दस घटाओ, अब भैया ये माइनस का आठ में से माइनस का दस घटाओ ये कैसे होगा? तो देखो समझना, माइनस आठ में से घटाना है ना, तो पहले आप जीरो से लेकर के माइनस आठ तक का नंबर तैयार करो। ये जीरो से लेकर नंबर क्या हो गया आठ तक का यहाँ पे तैयार हो गया, जो कि यहाँ पे माइनस आठ है। अब क्या करना हमें दस घटाना है ना, माइनस का दस घटाना है, तो चलो भैया माइनस का दस खाने हम चुनेंगे, माइनस करेंगे इसमें से। देखो एक खाना ही हो गया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। तो जब आप दस खाना करोगे तो कहाँ आ जा रहा है, दो पे आ रहा है, वो भी प्लस वाले में आ जा रहा है, मतलब क्या हो गया प्लस का टू। इस तरह से स्पष्ट हो रहा है कि माइनस का आठ से जब माइनस का टेन घटाते हैं हम लोग तो क्या आता है, वो प्लस का टू आता है। तो समझ गए ना ये कॉन्सेप्ट। आगे बढ़ें। उसके बाद इसमें भी कुछ नहीं है ज़्यादा, इसमें भी क्या कह रहा है घटाइए, तो घटाना तो आप सभी जानते ही हो, पैंतीस में से बीस घटाना भैया सभी घटा लेंगे पंद्रह आएगा। अगर इसको संख्या रेखा पर घटाने को बोले तो आप संख्या रेखा बना के उस पर घटा दोगे। इस तरह से जितने भी नंबर दिए गए हैं इन सबको आप सब्ट्रैक्ट कर लोगे, इसमें कोई भी कन्फ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। नीचे जो बात रह गई ये छोटा बड़ा वाली, तो इसको तो आपको मैं बता दिया हूँ। माइनस का तीन है या माइनस का छः है, भैया ये तीन रुपया कर्जी हैं, ये छः रुपया कर्जी हैं, तो ज़्यादा कर्जा किसके पास है, ज़्यादा कर्जा छः के पास है, और जो जितना ज़्यादा कर्जी उतना ज़्यादा छोटा होगा, इसलिए क्या है तीन बड़ा है। क्योंकि अगर इनको तीनों रुपया मिल जाएगी तो ये उद्धार हो जाएगा इनका, ये प्लस में आ जाएंगे, लेकिन इनको अगर तीन रुपया मिल जाएगी तो ये माइनस तब भी तीन कर्जा में ही रहेंगे। समझ गए ना? तो ये चीज़ आप समझने की कोशिश करो अच्छे से। इस तरह से आप जो भी हैं खाली स्थान इनको भर सकते हो। जैसे अगर एक मैं आपको और बता देता हूँ, नहीं आप कहोगे बहुत शार्ट में ख़त्म कर दिए, तो शार्ट में नहीं ख़त्म करना है, विस्तार से देख लो। कह रहा माइनस का आठ धन, फिर खाली जगह है बराबर का जीरो। चलो भैया माइनस का आठ है, फिर प्लस है, फिर ये खाली जगह पे हम क्या भरें कि जीरो हो जाए। देखो माइनस का आठ है और जीरो हो जाए, इसमें क्या कर दें हम। देखो जीरो तब हो जाएगा जब इसमें हम आठ जोड़ दें। कह रहा क्या जोड़ें ना, क्योंकि जोड़ने वाला जगह है ना, तो माइनस का आठ में अगर हम प्लस का आठ जोड़ेंगे तो जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएंगे, है ना। बात समझ गए ना। तो इस तरह से ये कॉन्सेप्ट आपका पूरा हो गया। और अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसे हमें निसंकोच पूछ सकते हैं। हमने चर्चा की, इसमें आप देख सकते हो चर्चा की मतलब जो हम लोगों ने पढ़ा वही यहाँ पर दिखाया गया है। तो फिलहाल इस क्लास में इतना ही। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसे निसंकोच हमें कमेंट कर सकते हैं। PVRstudy app download करें प्ले स्टोर से, बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध है और सारी क्लास को देखते रहें। अगर आप मैथ शुरू से सीखना चाहते हैं, आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता है, आप एकदम जीरो हैं, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके PVRstudy app download करें। पूरी गारंटी के साथ आपको मैथ सिखाया जाएगा। बस आपको सीखने की इच्छा शक्ति बनानी होगी, बाकी मैथ आपको बहुत कम समय में और अच्छी तरीके से आ जाएगा। नंबर है सेवन एट फोर थ्री एट और थ्री टू ट्रिपल नाइन। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों को वीडियो को शेयर कर देना। अगर आप इसे डेमो के रूप में कहीं देख रहे हो व्हाट्सअप पे या फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम कहीं पर, तो शेयर कर देना। अगर आप रेगुलर कोर्स देख रहे हैं तो आप शेयर नहीं करेंगे, ठीक है। तो जय।